अस्सलाम वालेकुम my beautiful friends, कैसे हैं आप सब लोग। Welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे skin whitening tomato soap. ये सोप हमारी स्किन को लाइटन, वाइटन और ब्राइटन अप करेगा। इस सोप में ब्लीचिंग और एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं जो हमारी स्किन के टोन को इवन टोन करके डार्क स्पॉट्स और डार्क सर्कल या फिर हमारी स्किन पर अगर डार्क पैचेस हैं तो उनको ख़त्म करके ये हमारी स्किन को सॉफ्ट, स्मूथ, शाइनी और बहुत ज़्यादा ग्लोइंग और ब्राइट और वाइटन अप बना देता है। अगर आपकी स्किन पर पिगमेंटेशन है, हाइपर पिगमेंटेशन है, लार्ज Open Pores का मसला है या आपकी स्किन पर रिंकल आ गए हैं, फाइन लाइंस आ गई हैं, ये उनको ख़त्म करेगा। अगर आपकी स्किन पर Open Pores का प्रॉब्लम है तो उनको ये श्रिंक करेगा। और इसके रेगुलर यूज से हमारी स्किन की जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं जैसे कि Pimples, एक्ने, पिगमेंटेशन, इन सब को ये दूर करके हमारी स्किन को सॉफ्ट, स्मूथ और सपल बना देगा। तो अपनी स्किन को सॉफ्ट, शाइनी, नरमो मुलायम, लाइटन और ब्राइटन अप करने के लिए एक दफ़ा आप इस सोप का इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर न्यू है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कर दें। इस मैजिकल टमाटो whitening soap को बनाने के लिए हम सबसे पहले एक अदद टमाटर ले लेंगे। अगर आपके पास छोटे साइज के टमाटर हैं तो आप दो ले लें और अगर आपके पास बड़ा है तो हम एक ले लेंगे। और हम इसको छोटे छोटे पीसेस में कट करके मिक्सी जार में ऐड कर लेंगे। और हम ले लेंगे एक एलोवेरा लीफ जिसको हमने पहले से पानी में रखकर इसका जो येलो पार्ट होता है उसको रिमूव कर लिया है, क्योंकि जब हम फ्रेश एलोवेरा जेल लेते हैं तो उसमें एक येलो सा पानी होता है जो कि हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा नुकसानदेह होता है। तो उसको हम सबसे पहले पानी में थोड़ी देर के लिए 10 से 15 मिनट के लिए रख दें तो वो जो पानी होता है वो निकल जाता है और जो बाकी एलोवेरा होती है वो हमारी स्किन पे किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं देती। एक यहाँ पे मैंने छोटा सा एलोवेरा लीफ ले लिया है और हम एलोवेरा जेल को एक्सट्रैक्ट कर लेंगे। अगर आपके पास फ्रेश एलोवेरा जेल नहीं है तो आप इसमें रेडीमेड एलोवेरा जेल का यूज भी कर सकते हैं। फ्रेश एलोवेरा जेल के मैं इसमें दो खाने के चम्मच ऐड करूंगी और अगर आपके पास रेडीमेड एलोवेरा जेल है तो उसके भी आप दो खाने के चम्मच इसमें ऐड करेंगे। और एलोवेरा जेल को ऐड करने के बाद हम इसको ग्राइंड करके एक फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। टमाटर को हमने ग्राइंड कर लिया है और हमारे पास एक फाइन पेस्ट रेडी हो गई है। इसको हम किसी बारीक कपड़े की मदद से या फिर किसी स्ट्रेनर की मदद से स्ट्रेन कर लेंगे ताकि इसके अंदर कोई मोटा पार्टिकल ना रह जाए, ताकि हमारा सोप जो है बहुत ज्यादा स्मूथ बने।
टमाटर में ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं जो हमारी डार्क स्किन को लाइटन और वाइटन अप करता है और हमारी स्किन से सारा एक्सेस ऑयल हटाकर एक्नी और पिंपल होने से बचाता है। और इसके रेगुलर इस्तेमाल से हमारी स्किन पर अगर ब्लैक हेड है, वाइट हेड है, Open Pores का प्रॉब्लम है, ये सारी चीजें एकदम सॉल्व हो जाएंगी। ये हमारे पास टमाटर और एलोवेरा जेल की एक स्मूथ पेस्ट रेडी हो गई है। इसमें हम चंद ड्रॉप लेमन जूस के ऐड करेंगे। अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तो आप लेमन जूस को स्किप भी कर सकते हैं। और हम इसमें ऐड करेंगे दो विटामिन ई के कैप्सूल। विटामिन ई ऑयल हमारी स्किन को नरिश करता है, स्मूथ बनाता है। हमारी स्किन पर फाइन लाइंस और रिंकल जो वक्त से पहले आ जाते हैं उनको रिमूव करने में मदद करता है और हमारी स्किन को नरिश करके सॉफ्ट, स्मूथ, शाइनी और नरमो मुलायम बना देता है। इन सारी चीजों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और हम ले लेंगे सोप बेस। अगर आपके पास सोप बेस नहीं है तो आप किसी भी ट्रांसपेरेंट सोप का भी यूज कर सकते हैं। सोप बेस का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगी, वहां से आप जाके चाहें तो परचेज भी कर सकते हैं। और अगर आप ऑनलाइन परचेज नहीं करना चाहते तो आपको किसी भी केमिकल शॉप से इजीली सोप बेस मिल जाती है। छोटे शहरों में थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन बड़े शहरों में किसी भी केमिकल शॉप से आपको इजीली सोप बेस मिल जाएगी। सोप बेस को मैं छोटे छोटे पीसेस में कट कर लूंगी ताकि जो हमारी सोप बेस है वो इजीली जल्दी से मेल्ट हो जाए। वैसे भी ये बहुत जल्दी मेल्ट हो जाती है। इसको हम डबल बॉयलर पर रखकर इसको मेल्ट कर लेंगे। अगर आप इसमें किसी और सोप का यूज करना चाहते हैं वो कर सकते हैं, लेकिन वो सोप आपको बहुत महंगा पड़ जाता है। अगर आप सोप बेस का इसमें यूज करेंगे तो आपको सोप बहुत ही सस्ता पड़ेगा। जितने का आप बाजार से सोप लेके आते हैं उससे कहीं कम पैसों में आपका सोप बनकर तैयार हो जाता है और वो भी बिल्कुल केमिकल फ्री, और उसका आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। सोप बेस हमारी मेल्ट हो गई है तो जो हमने टमाटर का मिक्सचर तैयार करके रखा था उसको हम इसके अंदर ऐड करेंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि जो हमने चीजें ऐड की हैं वो अच्छी तरह से सोप बेस के साथ मिक्स हो जाए। और जब ये सारी चीजें सोप बेस के साथ मिक्स हो जाए तो इसको हम सोप मोल्ड में ऐड करके अपना सोप रेडी कर लेंगे। हमारा सोप का मिक्सचर तैयार हो गया है तो इसको हम सोप मोल्ड में ऐड करके इसका सोप तैयार कर लेंगे। और अगर आपके पास सोप मोल्ड नहीं है तो जिस चीज में भी आप जो भी शेप इसको देना चाहते हैं उस चीज में ऐड करके इसको सेट कर लें। इसको सेट होने के लिए तकरीबन ओवरनाइट लगती है और अगर आप ज्यादा जल्दी इसको सेट करना चाहते हैं तो आप इसको फ्रीजर में रखकर भी आधे घंटे में सेट कर सकते हैं। फ्रीजर में ये आधे घंटे में सेट हो जाता है और बाहर अगर आप इसको रखते हैं तो ओवरनाइट में आपका जो सोप है बिल्कुल सेट हो जाता है। सोप मोल्ड परचेज करने का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, अगर आप परचेज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, वैसे आपको कोई जरूरत नहीं है। आप घर में जो प्यालियां होती हैं, कप होते हैं, उसमें भी इसको सेट कर सकते हैं, या फिर आपके पास अगर डिस्पोजेबल कप या प्यालियां या कोई भी चीज है उसमें भी आप इसको इजीली सेट कर सकते हैं। तो मैं इसको फ्रीजर में रख के सेट कर लेती हूँ और सेट करने के बाद मैं आपको इसका रिजल्ट चेक करवाती हूँ।
तो ये देखें, आधे घंटे के बाद हमारा जो सोप है बिल्कुल सेट हो चुका है, ये बिल्कुल तैयार है इस्तेमाल करने के लिए। इसका आपकी स्किन पर किसी किस्म का कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा क्योंकि हमने इसमें कोई केमिकल नहीं यूज़ किया। बगैर किसी केमिकल के, बगैर किसी हार्मफुल इंग्रेडिएंट के हमने नेचुरल इंग्रेडिएंट से अपना वाइटनिंग टमाटर का सोप बनाकर तैयार कर लिया है। आप इस सोप को एक बार ज़रूर बनाइएगा और बनाकर इसको इस्तेमाल करने के बाद इसके रिजल्ट्स मेरे साथ कमेंट बॉक्स में आकर ज़रूर शेयर कीजिएगा। इस सोप का इस्तेमाल आप सुबह, दोपहर, शाम किसी भी वक्त जब भी आप अपना फेस वॉश करें उस वक्त कर सकते हैं। आप नहाने के लिए भी इस सोप का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा ब्राइट कर देगा, लाइट कर देगा। अगर आपकी स्किन पर एक्नी है या एक्नी स्कार्स हैं या दाग धब्बे हैं, ये उनको भी रिमूव करेगा, फाइन लाइंस को रिमूव करेगा, रिंकल्स को रिमूव करेगा और आपकी स्किन को बहुत ही ज़्यादा ब्राइट कर देगा। शीशे की तरह आपकी स्किन को एकदम चमका देगा। इसमें जो हमने एलोवेरा जेल का इस्तेमाल किया है वो आपकी स्किन को कूलिंग इफेक्ट देगा, सूदिंग इफेक्ट देगा, आपकी स्किन को सनबर्न से बचाएगा और अगर आपकी स्किन पर सन टैन है तो उसको भी रिमूव करेगा और आपकी स्किन को सॉफ्ट, स्मूथ और शाइनी बना देगा। इसके अलावा अगर आपकी स्किन पर किसी भी किस्म की सोजिश है या इचिंग है तो उसको भी कंट्रोल करेगा।
वीडियो अच्छी लगी है वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर दबाकर ऑल पर क्लिक कर लें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो का
नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।
मेरी अगली वीडियो तक के लिए अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, पॉजिटिव रहिएगा, हमेशा हंसते मुस्कुराते रहिएगा। अल्लाह हाफिज़।